क्रीटिंग्स नमस्कार्स तश्यकाल गाइज एक बार फिर सवागत आप सभी का आपके अपने चैनल दे लीजन स्टडी लेट्स अंडरस्टेंड इस दोस्तों हमने जोग्रफी क्लास 60 खतम कर दिया और अब हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 60 की हिस्ट्री हिस्ट्री ये व कोई सी चैप्तर में चैप्तर में कॉछ समय पढ़ना दोस्ते पहले आप चैनल पर नहीं तो चैनल को स्ब्सक्राइब करना मत भूलना और जब वीडू को लाइक करना मत भूल दोस्तों सबसे पहले बात आती है चैप्टर में नर्मदा रिवर के बारे में नर्मदा रिवर जहां पर सबसे पहले जो है लोग आये थे जो की गैजरस थे उसके बाद लोगों ने हंटिंग वहाँ पर शुरू की गैजरस होता है दोस्तों जो लोग मतलब इधर उधर से इखटा करके जो है अपना खाने पीने का काम चला लेते हैं दोस्तों gatherers में आते हैं they collected roots, fruits and other forest produce for their food they also hunted animals, hunted मतलब जानवरों का शिकार करके जो है अपने खाने पीने का काम वो चला लेते हैं उसके बाद उनकी जो body होती है जो after skin होती है उससे वो अपने कपड़े वगारा भी कही बार बना लेते हैं दोस्तों उसके बाद बात आती है सुलाइमान एंड कित्थार इसके बारे में यह इसमा आपको बता लेते पाकिस्तान से यह पाकिस्तान में इंडिया के नौर्ट वेस्ट में दोस्तों यह उन एरियास में से एक है जहां पर लोगों ने सबसे पहले crops ग्रोप शुरू करी थी जैसे कि wheat and barley about 8000 अगो आठ जार साल बहले यहां पर सबसे पहले लोगों ने wheat and barley grow करना शुरू किया था दोस्तों उसके बाद लोगों ने यहां पर धीरे धीरे एनिमल्स की रियरिंग भी शुरू की एनिमल्स की रियरिंग का मतलब होता है उनका पारना और फिर उनसे जो भी प्रोड्यूस उसका यूज करना यहां पर लोग विलेजिस में रहते गे बात आते हैं गारो हिल्स और विंद्याज की गारो हिल्स है दोस्तों इंडिया के नॉर्थ इस्ट में और विंद्याज हैं सेंट्रल इंडिया में यह दोनों वो एरिया जहां पर सबसे पहले जो है अगरी कल्चर हमारा डवलप हुआ था इस आर दी प्लेसिस वेर राइस पर सस्ट माल्य यहां पर सबसे पहले जो है राइस की जो खेतिय वो फूर्वीधि उसके बाद बात आते हैं कि नाम वह कैसे हो ले के इंडिया के भारे में कि इंडिया नाम कैसे जो है इस देश का पड़ा थो दोस्तों इंडिया जो नाम आया है वो आया है इंडस नदी से इंडस रिवर के नाम से जिससे सिंदू जो है संस्क्रिप में हम बोलते हैं इरानियर्स और ग्रीक जो है 25 साल पहले जब यहां आये थे तो उडों ने इस जगह को नाम गया था इंडस यानि कि इंडस नदी के जो इस्ट वाला एरिया है उसको वो इंडिया बोलते हैं बात आते दोस्तों भारत नाम कैसे पड़ा भारत नाम जो है दोस्तों एक ग्रूप ओफ पीपल को दिया गया था जो की नौर्थ वेस्ट में रहते थे यानि नौर्थ वेस्ट में रहने वाले लोगों को भारत नाम दिया गया था भारत नाम जो है दोस्तों इस नाम का प् जो कि नौर्डन हिमाल्याज में जो ग्रो करता है उस ट्री की बार्ख पे जो है लिखते थे दोस्तों और फिर उसको लिखने के बाद उसको सेफ रखते तो दोस्तों मतलब क्योंसे ल्गवजिस में लिखते हैं जनरली संस्रिक्त तक यूज होता था आर प्रक्रीट लेंगवज्जों उसको लिखने में यूज्झत करते थे थे आर्टेम एम हमारे चेप्ध्र में येंस्क्रिक्षी वह Harbor टोन पर या किसी मेटल पर जो है लिखके उसे सेफ रख देते थे एक वर्ड आता है दोस्तों हमारे चैप्टर में एक्सक्वेट करके मनलब कि पुदाई करके हमें जो चीजे मिलते हैं उनसे हमें पता चलता है कि पुदाने टाइम में क्या-क्या जो है चीजे होती थी किस-क यह दोता है जो से आफ्टर टेचल पर टोने या जल्या लिखसांटे और वकले खञव करें सिक होता है किस-क क्राइस डैफ के बाह वह तो प्रड़त आ इनन वहुआ कि क्राइस्ट की ते बाद शूआ हो जो फिल गाते हैं नौर्मली जो जैसे भी 2020 चल दा तो इसके पीछे हमें एडी हम एडी लगा सब्सक्राइब और बीच से का मतलब होता है विपोर क्रिस्चन एरा या विपोर कॉमन एरा और सी का मतलब होता है कॉमन एरा यह कुछ चीज़े जो हम याद करने है डैसी फर मैंट एक जो हम वाल्ड आता है चैप अब बहुत ज्यादा मुस्के लोग लिए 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 वाज हम यूज नहीं करते हैं उसके बाद कुछ इंपॉर्ट यह मगद के बारे में बात गिया जी फर्स्ट बिग इंग्डम वाजी मगद और यह जो थी वह गंगा वैली के पास जो थी लोकेटिए थी वाज एक बा वैली पे जो सिटीज थी वो डवल अब होई 25 यह अगो उसके बाद बिग्निंग ऑफ अग्रिकल्चर जैसे मैंने आपको बताया अभी चैप्टर के विजमें पीछे जाके वीडियो को दिन में कहां पर मैंने बताया था बिग्निंग अग्रिकल्चर जो वीजी वह 8000 यह सब्सक्राइब के पास पर्ष्ट सिटीज आई इंडिया के इंडिया के इंडिया के पास 4700 अगों तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह चैप्टर भी खतम होता है इस्ट्री क्लासिक्स का पहला चैप्टर हमने आज खतम कर लिया है अगर आपको समझ में आया वीडियो अच